हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor R K Sinha, R K English expert की तरफ से आप सभी का वेलकम है। रिलेटिव प्रोनाउन के अंतर्गत हम लोग इसके पहले वाले लेक्चर में पढ़े थे हूँ, होम और हुज का प्रयोग, लेकिन आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Which का प्रयोग। Which का प्रयोग कैसे होता है और किन सेंस में होता है, आई होप कि ये वीडियो देखने के बाद से आप ये समझ जाएंगे कि Which का प्रयोग कहां और कैसे होता है। तो चलिए वीडियो के एंड तक आप बने रहिए और हम Which का प्रयोग बेहतरीन तरीके से जानने का प्रयास करेंगे। और Which का प्रयोग, इसका प्रयोग निर्जीव वस्तु तथा जानवरों के लिए किया जाता है। पहली बात यह कि Which का प्रयोग हम करते तो हैं, लेकिन किसके लिए करते हैं, यहां मैंने क्लियर लिख दिया है। और Which का प्रयोग निर्जीव वस्तु तथा जानवरों के लिए करते हैं, यानी निर्जीव वस्तु और जानवर दोनों के लिए करते हैं, लेकिन एक साथ में दोनों के लिए हम नहीं करेंगे, बारी बारी से उसका इस्तेमाल किया जाएगा। यहां लिखा है Which का मतलब जो, जिसने, जिसे या जिससे, जो, जिसने, जिसे या जिससे, यानी जिसे, जिससे, जो या जिसने का अगर मतलब हमको निकालना है तो हम Which का प्रयोग करेंगे। ठीक, अब देखिए यहाँ पर इससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल्स है, लेकिन एग्जाम्पल बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि Which का मतलब किसे भी होता है। यानी जब सिलेक्शन की बात की जाए, जब वहां से सेलेक्ट करने की बात की जाए तो हम वहां पर Which का प्रयोग करते हैं, लेकिन उस केस में Which का मतलब कौन सा होता है, कौन सा, तो आप ये कैसे डिसाइड करेंगे और कैसे जानेंगे कि Which का मतलब कौन सा, कौन सा होता है या जो, जिसने, जिससे, जिससे होता है। तो बहुत शानदार ट्रिक इसके पास, आ, मेरे पास है, जिससे आप बिल्कुल आसानी से समझेंगे। देखते हैं, यह वही कुत्ता है जो हम पर भौंकता रहता है। यह वही कुत्ता है, तो यह के लिए लिखेंगे दिस और इस, है के लिए इस और वही के लिए द। क्या है भाई? डॉग है। दिस इज द डॉग, कुत्ता, जो अब यहां आया हुआ है जो, तो जो आप इसमें देख रहे हैं ना, जो इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में मैंने जो का मतलब हूं भी बताया था, लेकिन यहां पर वहां पर जो के पहले व्यक्ति का जिक्र हो रहा था और यहां पर जो के पहले जानवर का जिक्र हो रहा है, या जो के पहले अगर वस्तु का भी जिक्र हो रहा है तो हम इसकी मीनिंग यहां पर लिखेंगे which. This is the dog which करता क्या है, भौंकता रहता है। तो जब कोई एक्शन कंटिन्यू हो, जारी हो, तो उस कंडीशन में हम गोज ऑन या कीप ऑन का प्रयोग करेंगे। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होते हैं तो गोज ऑन, कीप्स ऑन। अगर सब्जेक्ट प्लूरल होते हैं तो गो ऑन या कीप ऑन। तो यहां पर हम फ्री हैं गो ऑन या कीप ऑन लगाने के लिए। तो चलिए मैं गो ऑन लगाता हूं, लेकिन यहां पर गोज ऑन लगेगा। क्यों?
इसलिए कि Which के पहले जो डॉग आया हुआ है, यानी जो सब्जेक्ट आया हुआ है, ये सिंगुलर है, इसलिए गोस करेंगे, क्योंकि सेंटेंस जो है प्रेजेंट एंड डेफिनेट को ले रहा है। और this is the dog which goes on, और गोज ऑन के वर्ब में लगेगा आई एन जी। और किस पर भौंकता रहता है? पर, तो पर की मीनिंग यहाँ पर एट लगेगा, और हम पर है तो हम की meaning us. This is the dog which goes on barking at us. अगर यहाँ पर जो के पहले व्यक्ति का जिक्र होगा तो यहाँ पर हु का प्रयोग होगा। और इसके सेंस में और भी कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल पड़े हुए हैं। ये वही कुर्सी है जिस पर, और सॉरी यहाँ पर पर छूट गया है, और यह वही कुर्सी है जिस पर मैं बैठा करता था, यानी बैठने की आदत थी, घर में कुर्सियां थी उस पर मैं बैठा करता था। तो चलिए अब यहां देखिए जिस पर, जिसके पहले देखिए कभी-कभी क्या होगा, जब हम किसी वस्तु पर बैठेंगे या रखेंगे कोई वस्तु तो वहां पर जिस पर का सेंस आएगा। तो जिस पर, जिसके मीनिंग यहां पर हम Which तो लिखेंगे ही और साथ ही साथ पर की मीनिंग ऑन लगाना पड़ेगा। देखिए कैसे लगाता हूं, यह वही कुर्सी है, फिर यहां लिखेंगे और दिस इज द चेयर. अब आया हुआ है जिस पर, तो पर की मीनिंग लिखेंगे ऑन और उसके बाद लिखेंगे Which, यानी ऑन Which. हम अगर केवल Which लिखेंगे तो सेंटेंस हमारा मिस्टेक हो जाएगा, क्योंकि इसके पहले प्रेपोजिशन देना जरूरी है, क्योंकि प्रेपोजिशन आया हुआ है। This is the dog, sorry this is the chair on which मैं बैठा करता था, आई यूज्ड टू सिट। जब पास्ट हैबिट दिखानी होती है, यानी बैठा करता था, खेला करता था, घूमा करता था, उस सेंस में यूज टू लिख करके वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया हुआ है। और this is the chair on which I use to sit, ये फाइनल हो गया। मेरे पास एक अंगूठी है जो बहुत महंगा है। मेरे पास एक अंगूठी है, मेरे, मेरे की मीनिंग लिखेंगे आई। आपके दिमाग में चल रहा होगा कि मेरे की मीनिंग लिख दीजिए माई, नहीं, मेरे की मीनिंग माई तो डेफिनेटली होता है, लेकिन मेरे के बाद अगर पास शब्द आ जाए तो मेरे की मीनिंग माई न लिखकर आई लिखते हैं, यानी आई और पास के लिए हैव। और मेरे पास यानी आई हैव और अंगूठी यानी अ रिंग, ठीक। जो और फिर आप देखेंगे जो के पहले वस्तु का जिक्र हुआ है, तो आप यहां पर जो की मीनिंग हूं नहीं लगाएंगे, हूं का प्रयोग आपको व्यक्तियों के लिए करना है। जो के पहले अगर व्यक्ति का जिक्र होता है तो आप हूं का इस्तेमाल करेंगे, और जो के पहले जानवर या वस्तु आ जाए तो आपको डेफिनेटली नो डाउट आप यहां पर Which का ही प्रयोग करेंगे। ओ, तो I have a ring which is मतलब है बहुत महंगा, वेरी कॉस्टली।
Oh, this is the dog which goes on barking at us. This is the chair on which I used to sit. I have a ring which is very costly. I hope कि ये वीडियो लेक्चर आपको समझ में आया होगा और आज के बाद से Which का प्रयोग आप सूटेबल जगह पर करना जान जाएंगे। Thank you.